नमस्कार दोस्तों, 55 इयर्स के व्यक्ति का पाम है और इस पाम को देखते पहली नज़र यहाँ पर पड़ती है। ये जब इस तरह की साइन बनती है, एक सीधी लकीर रेखा या धनुष आकार, तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसको ये लोग बहुत अच्छी तरह से समझकर आगे बढ़ते हैं। दूसरा पार्ट देखा जाए तो ये एवरेज से थोड़ा सा ज़्यादा है, तो ये लोग थोड़े से ज़्यादा संपन्न होते हैं, पर इनके हाथ पर राहु रेखाओं का भी वार, छोटी मोटी राहु रेखाओं का भी वार भरपूर होते रहा है। बहुत सारी राहु रेखाएँ इनके हाथ में है। ये सरकारी बैंक के अंदर मैनेजरियल पद पर है। ये कंप्लीट स्क्वेरिश पाम है। इस तरह का स्क्वेरिश पाम व्यक्ति मेहनती होता है और मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाता है। अंगूठा मजबूत है, बड़ा है, तो व्यक्तित्व पर्सनालिटी अच्छी रहती है, यानी स्ट्रांग व्यक्तित्व होता है। अंगूठा फर्स्ट फैलेंज भी जिद्द वाला है और सेकंड फैलेंज तो और उससे अच्छी साइज का है, तो व्यक्ति लॉजिक के साथ अपनी बात बताने में एक्सपर्ट होता है। प्लस मांसल भी है, इतना भी नहीं और इतना कम भी नहीं, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ भी कर लेते होंगे और कहीं पर स्ट्रांग भी रहते होंगे। सूर्य की उंगली बड़ी है तो व्यक्ति हिम्मती स्वभाव का होता है। और जो छोटी उंगली है, ये देखिए, जब भी साइड में चले तो इनमें एक खासियत होती है, इनकी जो सोच होती है वो आम लोगों से कंप्लीट डिफरेंट होती है। आपके साथ बैठेंगे, नॉर्मल बात करेंगे, पर इसका मतलब ये नहीं होता कि ये आपकी बातों से सहमत है। अगर इनके साथ एक दो घंटा आप समय निकालो तब पता चलता है कि इनके टोटल सब्जेक्ट पर इनकी राय भिन्न होती है। ये केवल बार-बार टेंस क्रिएट ना हो इसके लिए आपकी हाँ में हाँ कर लेते, पर अगर इनके साथ एक दो घंटा आपने अगर निकाला तो ये एक भी बात से आपसे सहमत नहीं होंगे। कंप्लीट डिफरेंट सोच होती है, यानी विचार इनके कंप्लीट अलग होते हैं। दूसरा, जब नुकील जो फैलेंज है वो थोड़ा सा मुड़ता है तो व्यक्ति पैसा कमाने में भी अच्छा खासा एक्सपर्ट होता है। उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। और जिनकी ये उंगली और अंगूठा अगर व्यवस्थित है तो जीवन की आधी जंग तो ऐसे ही जीत लेते।
बुध पर्वत पर देखे तो एकदम सिंपल सी एक लाइन है। ये जब लाइन चमकती है उस समय व्यक्ति के जीवन में ज़्यादा धन आए आते हैं, यानी अचानक धन आय के मौके बनते हैं। पर ये जरूरी है कि ये लाइव होना। ये जब लाइव होती है, समझो कोई व्यक्ति एक लाख कमाता है तो वो एक साथ पचास लाख या पच्चीस लाख नहीं मिलता। व्यक्ति को जब ये लाइन चमकती है तो जब तक चमकेगी उस पीरियड तक धन आय के साधन अच्छे बनते हैं। अगर वो एक लाख कमा रहा है तो हो सकता है उस पीरियड में उसके बाद दो लाख, तीन लाख, चार लाख आए, तो ये लाभ मिलता है। और बुध पर्वत अच्छा है, व्यवस्थित है। और इनके पाम को देखें तो सारे ग्रह नॉर्मल है, कोई उभार लिए हुए नहीं। ये बुद्धिजीवी टाइप के व्यक्ति होते हैं, कहीं पर खुलकर सामने नहीं आएंगे, बहुत नॉर्मल लाइफस्टाइल में जीकर अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाते हैं। सारे ग्रह है, सारे ग्रह अच्छे, पर एक नॉर्मल स्टाइल, बुद्धिजीवी व्यक्तित्व और नेचुरल है, बड़ी बैंक के मैनेजरियल पद पर है, तो व्यक्ति उसी नेचर का होता है। एक बुद्धिजीवी टाइप की प्रतिभा इनकी होती है। और ये लाइन जब भी शाइन करेगी उस समय इस तरह का रोल व्यक्ति के जीवन में रहता है। सूर्य पर्वत देखे तो एक अच्छी सी रेखा चल रही है। ये रेखा जब होती है तो व्यक्ति शुरुआती जो जीवन होता है वो थोड़ा सा स्ट्रगल वाला होता है, पर जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे यश मिलना भी शुरू होता है। और छप्पन के बाद इनके जीवन में बैठे बैठे इनकम के साधन निर्मित होंगे। तो काफ़ी अच्छी सूर्य रेखा है। और इस बीच में मुझे यहाँ पर भी स्क्वायर लग रहा है, जो थोड़ी देर पहले इनकी वाइफ का भी मैंने एनालिसिस किया था। ये मल्टीपल सिटी का काम करवाती है। अब ये मुझे कारण नहीं पता, ये सरकारी जॉब में है। अगर ये स्क्वायर कंप्लीट होगा तो इनके जीवन में भी इस तरह का रोल हंड्रेड परसेंट ये आने वाला है, इस तरह का रोल। और इनकी वाइफ के हाथ में भी इसी तरह का स्क्वायर मैंने अभी थोड़ी देर पहले एनालिसिस किया, वहां पर भी था। ये मेरे लिए एक आश्चर्य का सब्जेक्ट है। बैंक के मैनेजर पद पर है और इस तरह का स्क्वायर, यानी जीवन कहां करवट लेगा पता नहीं इनका। और ये छप्पन से एक कंफर्टेबल इनकम इनके जीवन में आती रहेगी और यश भी उसके बाद अच्छा खासा मिलेगा इनको। अब सेम चीज यहां पर भी दिख रही है, एक स्क्वायर दिख रहा है तो कोई ना कोई पुश्तैनी जमीन जायदाद का लाभ इनको जीवन में मिलने वाला है। और एक रेखा इसी से देखे तो गुरु पर्वत की ओर जा रही है, ये सरकारी लाभ, पॉलिटिकल लाभ या ससुराल पैसे वाला या मैनेजरियल पद की ओर, यानी उच्च स्तर के पद की ओर इशारा जाता है। पर ये लाभ इनको मिला हुआ ही है इस रेखा का। और एक रेखा इनकी यहाँ से देखिए इस तरह से जा रही है और सूर्य पर्वत की ओर जा रही है। तो ये इनकी वाइफ के हाथ में भी, थोड़ी देर पहले की बात है, इनके वाइफ के हाथ में भी इसी तरह की रेखा सूर्य पर्वत की ओर जा रही है। तो हो न हो इनके जीवन में विदेश से धन प्राप्ति के योग बनने वाले हंड्रेड परसेंट। और यहाँ पर एक थोड़ी सी फिश नुमा जो साइन बनती है, तो ऐसे लोगों की जो धार्मिक, इससे पैसे का कोई लेना देना नहीं है, इनकी जो धार्मिक सोच होती है वो आप और हमसे कंप्लीट डिफरेंट होती है। ना किसी को ये बता पाते, इनकी पत्नी को भी इनको पता नहीं होगा कि इनकी सोच क्या है। अगर इन्होंने समझा भी दिया तो वो समझ नहीं पाएंगे। पहले तो ये समझा नहीं पाएंगे, अगर समझा भी पाए तो वो समझ नहीं पाएंगे। इस तरह की सोच व्यक्ति की होती है। और गुरु पर्वत अच्छा है, ये व्यक्ति को पारिवारिक सांसारिक सुख काफ़ी अच्छा देता है और ओवरऑल उठा हुआ है। तो ये ऐसे लोग खाने के शौकीन होते, प्लस उच्च पद पर पहुंचते, यानी जो भी कार्य करते उसका विकास अच्छा खासा कर पाते। ये सबसे बड़ी गुरु पर्वत की खासियत होती है। जो आप जो भी कार्य करोगे वो बड़े पैमाने पर होता है। और जिसका जीवन में गुरु अच्छा, उसका पूरा जीवन अच्छा। बाकी गुरु पर्वत एकदम क्लीन एंड नीट है। अब अंदरूनी मंगल की ओर देखें तो अंदरूनी मंगल मध्यम टाइप का, ना ज़्यादा अच्छा है ना ज़्यादा बुरा है, पर मेरे हिसाब से ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा कमजोरी है। तो शारीरिक क्षमता थोड़ी सी कमजोर रहती है व्यक्ति में, ये एक माइनस पॉइंट इनके जीवन में रहता होगा, क्योंकि ये दबाने से दबता हो इस तरह का अंदरूनी मंगल लग रहा है। भारी मंगल अच्छा खासा है और एक लाइन यहाँ पर दिख रही है, ये लाइन व्यक्ति को कोर्ट या पुलिस स्टेशन के दर्शन करवाती है। अब ये पद पर है तो हो ना हो कभी इनको उस पद के हिसाब से भी इनको जाना पड़ता होगा, तो ये इससे घबराने की आवश्यकता नहीं रहती, कोई ना कोई इस तरह का रोल निभाना पड़ता है, तो ये एक लाइन रहती है और कोई स्ट्रांग लाइन नहीं है तो ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और भारी मंगल अच्छा है तो जब किसी से मिलते होंगे तो एनर्जी के साथ मिलते होंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता होगा। और संकट के समय इनके जीवन में संकट तो भरपूर आए हुए हैं। राहु रेखाओं का मैं टाइमिंग बताऊंगा, छोटी छोटी राहु रेखा भरपूर है। व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। ये एक बिजनेसमैन जैसा हाथ है, राहु रेखा बिजनेसमैन के हाथ में होती है, सरकारी लोगों के हाथ में होती नहीं।
यहाँ पर देखें तो क्रॉस बना है, सेम ये व्यक्ति को नेगेटिव फीलिंग देता है, जीवन के प्रति डर लगता है कि आगे क्या होगा, इस तरह का डर व्यक्ति को सताता है। इसका उपाय मैं दे दूंगा। और जब चंद्र पर्वत आपका अच्छा हो तो कभी ना कभी व्यक्ति का विदेश से संबंध आता ही है। और यहाँ पर भी लाइनें चल रही है, ये कहीं ना कहीं आपका विदेश में संबंध लाएगा ये चंद्र पर्वत। काफ़ी सुंदर चंद्र पर्वत है, व्यक्ति रिफाइंड सोच रखता है, प्लस निर्णय शक्ति व्यक्ति की काफ़ी अच्छी होती है, चंद्र पर्वत अच्छा होता है तो। और यहाँ पर देखें तो एक अच्छा सा मनी ट्रायंगल भी बना हुआ है ये यहाँ पर, और ये सीधी रेखा गई इस तरह से। तो इस तरह का मनी ट्रायंगल व्यक्ति के जीवन में अच्छी खासी समृद्धि देता है, क्योंकि बहुत बड़ा मनी ट्रायंगल इनके हाथ में बना हुआ है। इनकम के स्रोत अच्छे खासे क्रिएट होते हैं। शुक्र पर्वत पर भी देखें तो एक सिंगल रेखा चल रही है, ये व्यक्ति को लग्जरियस लाइफ देती है। और शुक्र पर्वत पर ये जो स्क्वायर बने हुए ये प्रॉपर्टी का लाभ देते हैं, और सेम प्रॉपर्टी का लाभ इनको यहाँ पर भी मिला हुआ है। ये इस तरह का मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन बनी हुई है और सेम वस्तु यहाँ पर भी है। तो प्रॉपर्टी के मामले में इनको लाभ मिलते रहेगा। और शुक्र पर्वत न ज़्यादा उभार है न ज़्यादा दबा, दोनों बैलेंस में है। पर फिर भी मैं कहूँगा थोड़ा सा शुक्र कमजोर मैं कह सकता हूँ। व्यक्ति को उत्साह में कमी लाता है। जब आपका शुक्र पर्वत कहीं ना कहीं दबा होता है तो जीवन में कहीं ना कहीं उत्साह में कमी होती है। मैं इसका उपाय दूंगा। ये एक माइनस पॉइंट होता है। इनका गुरु पर्वत काफी अच्छा है, पर शुक्र उसके सामने थोड़ा सा फ्लैट है। अब इनकी हृदय रेखा को देखें तो हृदय रेखा कंप्लीट शनि पर्वत से शुरू होकर सीधी चली और यहाँ पर फ्लैट लाइन भी बनी है। तो व्यक्ति कितना भी दुखी हो, थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और हृदय रेखा अगर यहाँ से निकलती है शनि पर्वत से, तो तीन ही लक्षण होते हैं। एक तो व्यक्ति आंख खोलते ही पैसा कैसे कमाना, उसकी तरफ उसका कंसंट्रेशन होता है। दूसरा, व्यक्ति कामुक भावना होती है। और तीसरी चीज होती है कभी-कभी फिजिकल बनता है। ये तीन चीजें व्यक्ति के जीवन में रहती है। और इनकी हार्ट लाइन डार्क है तो जिम्मेदारियां भरपूर रहेगी, कोई ना कोई झंझटें व्यक्ति के जीवन में चलती ही रहती है। और जिस पद पर है उस पद पर, पर तो व्यक्ति बहुत सारी झंझटों से जूझता है। व्यक्ति अपना लाइफ नहीं जी पाता, शरीर एक जगह पर रहता, माइंड कहीं और रहता है।
कहीं घूमने भी गए तो केवल शरीर साथ रहेगा, दिमाग कहीं और चलता होगा। ये इस तरह की माइनस पॉइंट व्यक्ति को जीवन में झेलनी पड़ती है जब इस तरह की हृदय रेखा होती है तो। इनकी माइंड लाइन काफ़ी सुंदर है। पहले तो दोनों के बीच में गैप है, तो ये लोग बचपन से जिम्मेदारियां लेना जानते हैं, जिम्मेदारियों से कभी भागेंगे नहीं, ये सबसे अच्छी खासियत होती है। और जिद्दी भी भरपूर होते हैं, किसी की सुनते नहीं, अपने मन की करेंगे। और दोनों के बीच में गैप रहता है तब ये चीज़ होती है, और काफ़ी बड़ा गैप है। और गुरु पर्वत से कंप्लीट स्टार्ट होकर ये माइंड लाइन चंद्र पर्वत की ओर जा रही है। तो जब गुरु पर्वत से शुरू होती है तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। और चंद्र पर्वत की ओर झुकती है तो धीरे धीरे व्यक्ति धार्मिक बनते जाता है और इमेजिनेशन पावर इनका काफी काफ़ी इंक्रीज होता है। और एक और माइनस पॉइंट होता है, घर में किसी एक व्यक्ति को बहुत बोल बोल करते हैं, ये एक सबसे बड़ा माइनस पॉइंट होता है। बाकी माइंड लाइन अच्छी है, कोई प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं है कहीं पर भी। अब जीवन रेखा पर बहुत सारी रेखाओं ने इनको काटा है समय समय पर। मैं बचपन से ही बताता हूं, एक सात साल के होंगे उस समय कोई ना कोई सात साल के आसपास, देखो ये पामिस्ट्री है, एक दो साल प्लस माइनस समझकर चलना। एक बारह साल के आसपास राहु रेखा ने काटा है, इस पीरियड में भी कोई ना कोई तकलीफ आई होगी। एक राहु रेखा ने इनको चौबीस के आसपास काटा है, एक राहु रेखा ने इनको अट्ठाईस के आसपास काटा है, और इसी पीरियड में दो ऑफशूट जा रहे, तो कोई ना कोई अच्छी सफलता भी तीस के आसपास इनके जीवन में आई होगी। एक राहु रेखा इकतीस के आसपास इनको कट कर रही है, एक राहु रेखा पैंतीस के आसपास कट कर रही है, एक राहु रेखा थर्टी नाइन के आसपास कट कर रही है, और एक राहु रेखा फोर्टी सेवन के आसपास कट कर रही है, और एक राहु रेखा पचास के आसपास हल्की सी कट कर रही है। मैं ये सारे उम्र बता रहा हूं, जरूरी नहीं है कि बड़ी रेखा का ही जिक्र कर रहा हूं। एक चौपन के आसपास और एक अट्ठावन के आसपास, और तीन ऑफशूट है, एक तिरपन के आसपास हल्का सा, एक छप्पन के आसपास बहुत बड़ा ऑफशूट है। यहाँ पर कोई बहुत बड़ी सफलता इनको जीवन में आने वाली है, और एक इकसठ के आसपास ऑफशूट है। तो इस तरह से है, और उसके बाद भी ये जीवन रेखा अच्छी खासी चल रही है। अब इनके एक और प्रश्न पूछा गया तबीयत का, तो मेडिकल पामिस्ट्री में मैं जीरो हूं, फिर भी इनकी जो जीवन रेखा है मुझे नहीं लगता आगे जाके तबीयत खराब रहेगी, काफ़ी अच्छी जीवन रेखा है। हाँ, इस पीरियड में हो सकता है थोड़ा सा प्रॉब्लम इनको आया हो सकता है इस पीरियड में, पर बाकी मुझे कोई प्रॉब्लम इनकी जीवन रेखा पर दिख नहीं रहा। अच्छा खासा जीवन इनका रहेगा।
अब इनकी फेट लाइन को देखें तो फेट लाइन भी यहाँ से चली, ये आगे बढ़ी, एक यहाँ से निकली आगे बढ़ी, और एक ये ऑफशूट भी हेल्प करेगा। और इसी पर देखें तो एक रे, रेखा ने काटा, ये लगभग 26 के आसपास इनको कोई कष्ट आया होगा, एक उनतीस अट्ठाईस के आसपास या उनतीस के आसपास का कष्ट आया होगा, एक बत्तीस के आसपास आया होगा, एक अड़तीस के आसपास आया होगा, एक लगभग 45 46 के आसपास आया होगा, और एक ये इन्वेस्टमेंट हुआ होगा इनके प, ये हुआ होगा लगभग इनके उम्र के 48 के आसपास कोई बड़ा खर्च इन्होंने किया होगा, और एक कट उम्र चौपन के आसपास दिख रहा है और एक हल्का सा कट उम्र सत्तावन के आसपास दिख रहा है, और ये सीधी रेखा चलकर सूर्य पर्वत की ओर जा रही है और एक रेखा गुरु पर्वत की ओर जा रही है। तो बुढ़ापे में भी कंटिन्यू इनकम इनके पास आते रहेगी और ये पता नहीं चल रहा है विदेश से धन प्राप्ति के योग कैसे इनके जीवन में बनेंगे, पर विदेश से धन प्राप्ति के योग इनके जीवन में बनने दिख रहे हैं। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।